नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel पे। NCTE new guidelines 2021 for। तो दोस्तों, नई गाइडलाइंस जारी की गई हैं NCTE की तरफ से। आपको पता ही होगा NCTE की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही ऑल ओवर इंडिया हर एक राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो अपनी है वो टीचर्स की recruitment करती है। तो उसमें एक बड़ा बदलाव NCTE की तरफ से किया गया है। जानकारी बिल्कुल विस्तार से मैंने आपको डिटेल्ड वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराई थी, पर उस वीडियो के नीचे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि हमें क्लियर नहीं हुआ है, क्या अपडेट आई है निकल के। तो बिल्कुल शॉर्ट में आपको इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और टीचर्स recruitment से जुड़ी हुई सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। ये देखिए दोस्तों, Gazette Notification जारी किया गया है भारत का राजपत्र NCTE की तरफ से 13 अक्टूबर 2021 को। तो बिल्कुल शॉर्ट में आपको बता देता हूं, NCTE की तरफ से एक एकीकृत B.Ed.M.Ed का 3 वर्षीय कोर्स लॉन्च किया गया है, जो कि स्नातकोत्तर पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद कंडक्ट कराया जाता है। तो इसी से संबंधित सभी अपडेट हैं। नया कोर्स लॉन्च किया गया है तो एलिजिबल भी वो करना ही होगा, तो उसे शामिल कर लिया गया है। ये देखिए, न्यूनतम 55% अंकों अथवा उसके समकक्ष ग्रेड के साथ स्नातकोत्तर और 3 वर्षीय एकीकृत B.Ed.M.Ed. अगर आपने ये एकीकृत B.Ed.M.Ed का कोर्स कर रखा है तो आप TGT के लिए आवेदन कर सकते हैं और उसी के साथ साथ आप PRT के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। दोनों के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं इस सिंगल कोर्स से। तो यही अपडेट, यही बदलाव NCTE की तरफ से किया गया है। बिल्कुल शॉर्ट में आपको बता दिया है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त किसी संस्थान से 3 वर्षीय एकीकृत B.Ed.M.Ed की योग्यता हासिल कर ली है, उसे कक्षा 1 से 5वीं तक पढ़ाने हैं तो अध्यापक के रूप में नियुक्ति के लिए विचार किया जाएगा। तो विचार कौन कर सकते हैं? जो राज्य सरकार है या राज्य की जो recruitment एजेंसी है वो विचार करेंगे। बाकी केंद्र सरकार की तरफ से KVS और NVS की recruitment आती है तो उसमें तो ये ऐड किया ही जाएगा। आपको पता होगा KVS में जो पिछली recruitment आई थी उसमें B.Ed ग्रेजुएशन प्लस B.Ed वालों को PRT के लिए अलाउ किया गया था। आगे देखिए, बशर्ते कि शिक्षक के रूप में नियुक्ति व्यक्ति को प्राथमिक शिक्षक के रूप में नियुक्ति के 2 साल के भीतर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में अनिवार्य रूप से 6 महीने का ब्रिज कोर्स करना होगा। तो यहाँ इन्हें भी B.Ed.M.Ed वाले जो कैंडिडेट्स हैं इन्हें भी 6 महीने का ब्रिज कोर्स करना होगा ज्वाइनिंग के 2 साल के अंदर अंदर। तो ये दोस्तों छोटी सी अपडेट है। नया कोर्स लॉन्च किया गया है कंबाइंड B.Ed.M.Ed का 3 साल का कोर्स है ये, तो उन्हें एलिजिबल किया गया है TGT और PRT के लिए। तो ये जो लाइनें हैं ये NCTE को ऐड करनी थी जो 2010 में नोटिफिकेशन गजट जारी किया गया था उसमें। तो यही अपडेट है और कुछ नहीं है इसमें, जो आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल शॉर्ट में प्रोवाइड कराई गई। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।